दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Urimax Z capsule के बारे में। Urimax Z capsule Cipla limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें Tamsulosin 0.4 mg and Deflazacort 30 mg content है और इसकी मार्केट प्राइस एमआरपी लगभग छः सौ पचास रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते Urimax Z capsule के यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते Urimax Z capsule के यूजेस के बारे में। Urimax Z capsule का इस्तेमाल ट्रीटमेंट ऑफ किडनी स्टोन में किया जाता है। किडनी स्टोन का इलाज किडनी के पथरी पेशाब की समस्या के कारण बन सकता है, जिससे पेशाब करने में समस्या, बार बार तुरंत पेशाब जाने की आवश्यकता होती है। Urimax Z capsule जो कि आपके कुछ केमिकल मैसेंजर को रोकता है, जिससे आपके ब्लड वेजल रिलैक्स हो जाते हैं, ब्लैडर की मांसपेशियों को आराम मिलता है, जिससे आपका यूरिन इजीली पास हो जाता है। इससे पथरी मूत्र के माध्यम से आसानी से निकल जाती है। ये किडनी की पथरी के कारण होने वाले दर्द, जलन, असुविधा से भी राहत देता है। हालांकि यह पाया गया है कि ये दवा बड़ी पथरी वाले लोगों में बेहतर काम करती है। अब जानते इसे यूज करने के लिए अब जानते Urimax Z capsule के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से यह साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Urimax Z के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे नाक बहना, चक्कर आना जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते Urimax Z capsule का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निकले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। यूरिमैक्स कैप्सूल को भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। अब जानते Urimax Z capsule किस प्रकार काम करता है। Urimax Z capsule दो दवाओं का मिश्रण होता है, Tamsulosin एंड Deflazacort. इसमें से Tamsulosin एक अल्फा ब्लॉकर होता है, ब्लैडर की प्रोस्टेट ग्लैंड के आसपास की मांसपेशियों को आराम देकर काम करता है ताकि मूत्र आसानी से पास हो सके। वही Deflazacort स्टेरॉयड दवा होता है। ये मूत्र के माध्यम से पथरी को निकलने वाली निकलने को बढ़ावा देने के लिए किडनी की सूजन को कम करने में काम करता है। अब जानते इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। इसे लेते समय शराब का सेवन न करें क्योंकि इससे नींद आने की समस्या बढ़ सकती है। इसे लेते समय गाड़ी चलाने या मानसिक एकाग्रता वाला कोई भी काम न करें क्योंकि इससे नींद आने की समस्या हो सकती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।